एक बार एक जंगल में एक भेड़िया रहता था। वह बहुत बूढ़ा हो गया था और बीमार भी था। बुढ़ापे और बीमारी के कारण वह कई दिनों से शिकार पर नहीं जा पाया था। उसकी हालत बहुत खराब थी। एक दिन उसने पास के तालाब में पानी पीती हुई एक छोटी भेड़ देखी। उसे देखकर भेड़िए के मुंह में पानी आ गया। भेड़िया उस छोटी भेड़ से बोला, बेटी, मुझ पर एक उपकार करो, मेरे लिए तालाब से थोड़ा पानी ला दो। तुम देख ही रहे हो मेरी तबीयत कितनी खराब है। अगर तुम मुझे थोड़ा पानी ला दो तो मुझे थोड़ी ताकत मिल जाएगी और मैं अपना भोजन ढूंढ लूंगा। छोटी भेड़ समझदार थी। उसने जवाब दिया, अगर मैं तुम्हारे लिए पानी लेकर तुम्हारे पास आई तो तुम्हें भोजन ढूंढने की क्या जरूरत होगी। ऐसा कहकर वह छोटी भेड़ वहां से भाग गई।